Cross cultural variation in emotion regulation, a systematic review. हम पहले Systematic Review की बात कर चुके हैं। Systematic Review literature का जो किया गया उसका पर्पस ये था कि अपने जज्बात को कंट्रोल करने, दबाने या पहचानने या इजहार करने में किस तरह लोग मुख्तलिफ हैं एक दूसरे से। ठीक, लोग एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं जज्बात के इजहार में भी और जज्बात को दबाने में भी। तो इसका पर्पस ये था कि हम वो रिसर्चेस ढूंढें जो तमाम मुल्कों, तमाम कल्चर्स में हुई हुई हैं और फिर उसको एनालाइज करें, उसका जायज़ा लें, उसका तज्ज़िया करें और फिर ये कंपेयर करें कि जो commonly used emotion regulatory strategies हैं, दो हैं, एक एक्सप्रेशन और एक सप्रेशन, उसको आ, किस तरह से मुख्तलिफ कल्चर्स में क्या उसमें कोई फ़र्क है। तो कॉग्निटिव रीअप्रेजल ये होता है कि आपने जैसा महसूस किया उसको फिर अपने जहन में लाते हैं और आप कहते हैं कि मैंने ये जज्बा ठीक महसूस किया कि नहीं, मुझे गुस्सा ठीक आया कि नहीं, ये उदास होने की बात थी या ये खुश होने की बात थी वगैरह। तो ये किन कल्चर में स्टडी किया जाएगा? ये किया जाएगा इंडिविजुअलिस्टिक एंड कलेक्टिविस्ट। हम पहले बात कर चुके हैं कि डिफरेंस देखने की कोई वजह होनी चाहिए। मैं ये क्यों अज्यूम कर सकती हूँ एज अ रिसर्चर कि इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर्स जो फ़र्द की कंपेटिटिव ज़ाती सलाहियत और कोशिश के ज़रिए कामयाबी को उस कल्चर में इन एक ज़रूरी चीज़ समझा जाता है, जबकि कलेक्टिविस्ट कल्चर दूसरों का ध्यान रखते हैं और अगर उनकी ज़ात कमज़ोर भी हो तो उनको अपनी बरादरी, फैमिली, सोसाइटी से सहारा मिल जाता है। जब वो कुछ करते हैं तो दूसरों का भी सोचते हैं क्योंकि वो तन्हा नहीं छोड़े जाते। इंडिविजुअल में वो तन्हा होते हैं लेकिन फिर इंडिपेंडेंट भी होते हैं। तो इंटरडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट, कलेक्टिविस्ट या इंडिविजुअलिस्टिक, ये एक डिस्टिंक्शन है कल्चर में। तो जब हम कंपेयर करते हैं तो मैं उनके जूते के साइज़ पे कंपेयर करूं, आंखों के रंग पे कंपेयर करूं, शुगर खाने पे कंपेयर करूं, मेरे लिए कोई मीनिंगफुल बात नहीं है, रिसर्च में ही कोई मीनिंगफुल बात नहीं है, क्योंकि इसका पता भी चल जाएगा। तो शुगर इंडस्ट्री देख सकती है इसको कि डोनट्स किस मुल्क में ज़्यादा खाए जाते हैं या ऑलिव ऑयल कहाँ खाया जाता है। Psychology में वो क्या चीज़ है जिसमें लोग कल्चर्स के दरमियान मुख्तलिफ होते हैं। जैसे हम पहले बार बार देख रहे हैं Mexican, American, Pakistani, Japanese, Chinese, immigrants, तो ये कौन सी चीज़ है जो इनके बीच में मुख्तलिफ होगी? तो जो पिछली रिसर्च है वो ये बताती है कि जो जज्बात को दबाना या जज्बात को एक्सप्रेस करना, उसका कॉग्निटिव रीअप्रेजल करना, उसके बारे में सोचना, इसमें कल्चर्स फ़र्क हैं। तो ये जो Systematic Review है ये उसकी रेफरेंस है, ये आपकी कोर्स आउटलाइन में भी है और ये आपको इंटरनेट पे ये आर्टिकल मिल जाएगा। रेफरेंस को लिखने का एक तरीका होता है, उसका ईयर भी दिया हुआ है, ऑथर्स के नाम भी होते हैं और टाइटल के बाद आप उस जर्नल का नाम देते हैं जिसमें वो छपा है। ये Annals of King Edward Medical University में 2017 में छपा है। फाइंडिंग्स देखें तो जो इमोशनल एक्सप्रेशन है उसमें जो इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर्स हैं, हमारा पहले ये ख्याल था कि जो लोग इनफरादी कल्चर के लोग हैं जैसे Europe, New Zealand, Australia, USA, Canada, वो इमोशनल एक्सप्रेशन में हायर होंगे, वो अपने जज्बात को ज़्यादा खुल के इजहार करेंगे, जबकि जो कलेक्टिविस्ट कल्चर हैं वो अपने जज्बात के इजहार में उनकी निस्बत आ, कम होंगे। अब ये नतीजा मैंने कोई एक स्टडी से नहीं निकाला, ये जो हमारा आर्टिकल है मिस नौशीन रमज़ान का और मेरा, ये दुनिया भर में जो Emotion Regulation पे स्टडीज़ हुई हुई हैं उन सब को रख के कि वो जो अमेरिकन स्टडी थी या इंडियन थी या बांग्लादेशी थी, पाकिस्तानी थी और यूरोपियन थी, उन्होंने इमोशन फिर उन कल्चर्स के दो ग्रुप बना दिए ना, इंडिविजुअलिस्टिक का इकट्ठा कर लिया और कलेक्टिविस्ट का अलग से देख लिया। तो ये जो राइट हैंड का बार है इसमें चाइना, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, इंडिया, जापान जो कलेक्टिविस्ट कल्चर कहलाते हैं, और लेफ्ट को आपको न्यूजीलैंड, जर्मनी, इन जगहों पे जो रिसर्च हुई हुई है अमेरिका में वो। तो ये बार्स का मतलब ये है कि इसके अंदर उन मुल्कों में होने वाली और उसमें उन मुल्कों के होने वाली रिसर्च का नतीजा शामिल है। एक्सप्रेसिव सप्रेशन यानी दबाता कौन है ज़्यादा अपने जज्बात को, तो वही जो आपका ख्याल था कि क्या कलेक्टिविस्ट ज़्यादा दबाते हैं, बिल्कुल सही कि जो एक दूसरे का ख्याल रखने वाली जिस सोसाइटी में ज़ात की अहमियत से ज़्यादा ग्रुप की, कलेक्टिव ग्रुप की अहमियत होती है, वहाँ पे लोग अपने असल जज्बात को, अपने इजहार को दबाते हैं। जो इंडिविजुअलिस्टिक होता है वो कम दबाता है। तो ये इसकी एक एक Systematic Review की एग्जांपल थी कि Emotion Regulation में किस तरह फ़र्क है। जो कलेक्टिविस्ट कल्चर है वो ज़्यादा इनकरेज करता है कि आप कंट्रोल करें अपने जज्बात को, अपने एक्सप्रेशन को, सोच के कहो कोई क्या कहेगा, ऐसे नहीं कहते, बड़ों को नहीं कहते, छोटों को नहीं कहते, औरत को नहीं कहते, मियाँ को नहीं कहते, लीडर को नहीं कहते, बॉस को नहीं कहते, टीचर को नहीं कहते। सारा दिन इसमें गुजरता है ये सुनते हुए कि जी आप टीचर हैं तो आपसे ये नहीं कहना, तो फलां जो है वो लीडर है तो उससे ये नहीं कहना, और वो बॉस है तो उससे ये नहीं कहना, और वो वज़ीर आला है तो उससे वो नहीं कहना।
Freedom of speech and expression of emotions in a balanced way is what our own religion encourages. अगर कोई खलीफा वक्त के सामने खड़े होके कहता है मैंने आपको ये कहना है, तो क्या हम उसी को फॉलो कर रहे हैं आज भी? लेकिन कलेक्टिविस्ट कल्चर जो है इसको डिस्करेज करते हैं, जबकि इंडिविजुअल कल्चर जो है वो इमोशन को कंट्रोल करने को इनकरेज नहीं करते और इमोशन एक्सप्रेस करने को इनकरेज करते हैं।